Hello student, this is D K Aryan, welcome to our YouTube channel Learn Adda. पिछले वीडियो में हम लोग पढ़े थे मोड ऑफ nutrition के बारे में। आज उसी चैप्टर का सेकंड टॉपिक को जानेंगे कि photosynthesis क्या होती है, क्यों होती है और कैसे होती है। पिछले क्लास से हम लोग जानते आ रहे हैं कि photosynthesis एक प्रोसेस है जिसमें प्लांट अपना भोजन तैयार करता है। आज आइए देखते हैं कि photosynthesis होती क्या है। फर्स्ट ऑफ ऑल, photosynthesis जो है वह दो वर्ड से बनी बनती है। पहला फोटो और दूसरा सिंथेसिस। फोटो मीन्स होता है लाइट और सिंथेसिस मीन्स होता है बिल्डअप। जो प्रोसेस लाइट के हेल्प से बिल्डअप होती है उसी को photosynthesis कहते हैं। ये तो हुआ आम लैंग्वेज में। अब आइए इसका डिफिनेशन क्या होती है, क्या होता है वो देख लेते हैं। Photosynthesis is a process by which green plant make their own food by simple substance. जैसा कि मैंने अभी बोला, photosynthesis एक प्रक्रिया है जिसमें प्लांट खुद का भोजन अब स्वयं बनाता है, खुद का भोजन स्वयं बनाता है। किससे? सिंपल सबस्टांस से। तो यहाँ पे देखिए सिंपल सबस्टांस क्या क्या होती है। और सिंपल सबस्टांस बहुत ज़रूरी होता है इस प्रोसेस को प्रोसीड करने के लिए। अब सिंपल सबस्टांस होती है water, carbon dioxide, sunlight energy, chlorophyll और मिनरल्स। ये जो पांच चीज़ है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है इस प्रोसेस को प्रोसीड करने के लिए। अब आगे आइए, यहाँ पे कहता है कि क्लोरोफिल क्या होता है, इसका हेल्प क्या है इस प्रोसेस को प्रोसीड करने में। Second topic, the the leaves of plants are green because they contain tiny green colour bodies called chloroplast. Chloroplast उसे बोलते हैं जो प्लांट ग्रीन कलर का, जो छोटा सा ग्रीन कलर का बॉडीज को कंटेन करता है, उसी को क्लोरोप्लास्ट बोलते हैं। ये इसको एक और बोलते हैं, यह एक ग्रीन कलर का पिगमेंट होता है और इसी के अंदर, क्लोरोप्लास्ट के अंदर ही क्लोरोफिल पाया जाता है। और क्लोरोफिल का काम क्या होता है कि वह सनलाइट एनर्जी को ट्रैप करता है, जिससे यह प्रोसेस को प्रोसीड हो कर सके। एक बात और कि प्लांट जो है ग्रीन क्यों होती है? प्लांट ग्रीन इसलिए होती है क्योंकि वह ग्रीन कलर का पिगमेंट होते हैं ना उसके अंदर, मतलब कि लीव्स के अंदर ग्रीन कलर का पिगमेंट होती है, उसी से वह ग्रीन होती है प्लांट। तो मेन इसमें क्लोरोफिल के कारण ही वह ग्रीन होती है। ओके राइट। अब यहाँ पे आ जाए, इतना तो हो गया कि हम लोग क्लोरोफिल के बारे में जान गए, क्लोरोप्लास्ट क्या है, ठीक है। अब आते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड यह प्लांट कैसे ट्रैप करती है, ठीक है।
कार्बन डाइऑक्साइड जो है वह एयर एयर से ट्रैप करती है थ्रू स्टोमेटा, स्टोमेटा से, मतलब स्टोमेटा से वह कार्बन डाइऑक्साइड को ट्रैप करती है, लेती है, ठीक है। अब आते हैं स्टोमेटा क्या होता है। सबसे पहले यहाँ पे स्टोमेटा देख लेते हैं कि ये छोटे छोटे छिद्र लीव्स पे होती है, उसी को हम स्टोमेटा कहते हैं, राइट। अब इसके चारों तरफ जो सेल से घिरा होता है उसी को हम गार्डेड सेल बोलते हैं। वो हेल्प करती है ओपन और क्लोज होने में। तो ये दो तरह का होता है स्टोमेटा, एक ओपन होती है, क्लोज होती है। जब कार्बन डाइऑक्साइड को इनटेक करती है तो वो ओपन हो जाती है, फिर उसके बाद वापस में क्लोज हो जाती है। यही इसका काम है स्टोमेटा को with the help of guard cell, कि स्टोमेटा के थ्रू जो है कार्बन डाइऑक्साइड को इनटेक करना, ठीक है। जिस तरह हम लोग ऑक्सीजन को इनटेक करते हैं, प्लांट उसी तरह कार्बन डाइऑक्साइड को इनटेक करती है इस प्रोसेस को प्रोसीड करने के लिए। अब आगे आइए वाटर। वाटर भी इसमें मेन इंपॉर्टेंट है, सिंपल सबस्टांस वाटर। तो वाटर कहाँ से एब्जॉर्ब करेगा उसको देख लेते हैं। वाटर जो है प्लांट सॉइल से एब्जॉर्ब करता है, ठीक है। वाटर और मिनरल्स सॉइल से एब्जॉर्ब करता है थ्रू रूट से, मतलब कि सॉइल से रूट के रूट से होते हुए वह लीव्स तक जाती है और लीव्स में जो है ये सब फंक्शन होता है। अब कैसे जाती है रूट से लीव्स की लीव्स में, रूट से लीव्स में कैसे जाती है? वह जाइलम वेसल के थ्रू जाती है। जाइलम वेसल यहाँ पे क्या है? जाइलम वेसल एक पाइप लाइक टीनी, मतलब पतला पाइप लाइक स्ट्रक्चर होता है जो हेल्प करता है रूट से लीव्स तक वाटर और मिनरल्स के पहुंचाने के में, ठीक है। अब ये और यहाँ पे प्रोसेस ऑफ ऑस्मोसिस इसमें इन्वॉल्व होता है। जब वाटर और मिनरल्स जब वाटर और मिनरल्स रूट से लीव्स में जाती है तो उस वो किसके थ्रू जाती है? तो जाइलम वेसल के थ्रू जाती है, और उसमें जो प्रोसेस इन्वॉल्व होता है उसी को हम प्रोसेस ऑफ ऑस्मोसिस कहते हैं। यहाँ पे प्रोसेस ऑफ ऑस्मोसिस एक टर्म आया, क्या होता है वो वो जो है गंदगी जो होता है ना वाटर के साथ, सॉइल में तो वाटर और मिनरल्स के साथ जो गंदगी होता है वेस्ट मटेरियल, उसको बाहर निकालता है, मतलब उसको नहीं जाने देता, अंदर नहीं जाने देता, वो सिलेक्टिव चीज़ों को अंदर जाने देता है जो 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 इस प्रोसेस के लिए इसेंशियल है। ओके, अब देखो आम भाषा में ले ले एग्जाम्पल में, जिस तरह से हम छल छलनी से जो आटा छानते हैं ना, तो आटा जो है, आटा चालते हैं तो आटा जो है उससे वेस्ट मटेरियल जो है बाहर निकल जाता है और जो सेलेक्टिव मटेरियल जो होता है, अच्छा अच्छा मटेरियल, वही जो उससे नीचे जाता है। यानी इसको कहने का मतलब है कि ये जो है classification of waste material and good material, ठीक है, यही हम कह सकते हैं। इसमें प्रोसेस ऑफ ऑस्मोसिस के थ्रू क्या हो सकता है कि प्रोसेस प्रोसेस ऑफ ऑस्मोसिस के थ्रू यही हो सकता है कि हम लोग क्लासीफाई कर सकते हैं वेस्ट मटेरियल और गुड मटेरियल को, जो इस प्रोसेस के लिए इन्वॉल्व होता है उसको ये इनटेक करवाता है, यानी ऑब्जर्व करता है। ये इसके थ्रू जो है वो ऑब्जर्व करता है प्लांट को, यानी वाटर और मिनरल्स जो है उसको ऑब्जर्व सिर्फ आने देता है और वह वेस्ट मटेरियल को रोके हुए रहता है। इसी को हम प्रोसेस ऑफ ऑस्मोसिस कहते हैं।
अब आइए, जाइलम हो गया। अब आते हैं इसका इक्वेशन देख लेते हैं, photosynthesis का इक्वेशन क्या होता है। photosynthesis का इक्वेशन है, कार्बन डाइऑक्साइड जो है हम एयर से ले लेते हैं, ठीक है। वाटर तो अभी बता के मैंने बोला कि वाटर जो है सॉइल से ले लेते हैं रूट के थ्रू, और कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो एयर से इनटेक कर लेते हैं, ठीक है। और क्लोरोफिल के हेल्प से सनलाइट को ट्रैप करते हैं, और सनलाइट को ट्रैप करके उसको क्या करते हैं कि लाइट एनर्जी को केमिकल एनर्जी में चेंज करते हैं, और केमिकल एनर्जी में चेंज होने के कारण ये जो है रिएक्शन होता है। इस इस रिएक्शन को करने के लिए कुछ तो कुछ हीट चाहिए, इसीलिए सनलाइट का को केमिकल सनलाइट एनर्जी को केमिकल एनर्जी में चेंज करते हैं with the help of chlorophyll. तो वो क्या देती है, ग्लूकोज और ऑक्सीजन देती है। ऑक्सीजन जो है हम लोग के लिए सर्वाइव करने के लिए बहुत ज़रूरी है, बिना ऑक्सीजन तो हम लोग सर्वाइव हो नहीं सकते। इसीलिए इस प्रोसेस इस प्रोसेस को होना सो इसेंशियल है प्लांट के लिए और ह्यूमन बीइंग के लिए और एनिमल के लिए। ओके राइट। अब देखें यहाँ पे, अब यहाँ पे एक टर्म आया ग्लूकोज। ग्लूकोज एक भोजन है यानी फूड है, जो कि वो ग्रीन प्लांट के द्वारा प्रिपेयर होता है, ठीक है। क्या सिंपल फॉर्म में प्रिपेयर होता है, मतलब सिंपल फॉर्म में, जैसा मतलब सिंपल वे में क्या है कि जो प्लांट है वह अपना भोजन, ग्रीन प्लांट अपना भोजन खुद प्रिपेयर करता है, लेकिन वह सिंपल फॉर्म में प्रिपेयर करता है, ठीक है, सिंपल शुगर फॉर्म में प्रिपेयर करता है, उसी को हम ग्लूकोज कहते हैं, ठीक है। यहाँ पे देख लो, the food prepare by the green leaves of plant is in the form of simple sugar, ठीक। वह सिंपल शुगर के रूप में जब प्लांट अपना फूड को तैयार करता है ना, उसी को हम शुगर बोलते हैं। और जितना मैक्सिमम अमाउंट ऑफ शुगर जो है प्लांट बॉडी के द्वारा यूटिलाइज हो जाता है, और जो एक्स्ट्रा ग्लूकोज बचता है ना, और एक्स्ट्रा ग्लूकोज बचता है तो उसको दूसरे फूड में कन्वर्ट किया जाता, कन्वर्ट कर देता है प्लांट के द्वारा होता है, तो उसी को हम स्टार्च बोलते हैं। और ये स्टार्च के रूप में स्टोर हो जाता है किचन, स्टोर हो जाता है लीव्स में, ठीक है। प्लांट के द्वारा ये स्टार्च स्टोर हो जाता है लीव्स में। जो ये ध्यान रखना कि स्टार्च होता क्या है, स्टार्च जो है वो ग्लूकोज है, जो कि यूटिलाइज होने के बाद जो बच जाता है ग्लूकोज, उसी को हम स्टार्च बोलते हैं, और दूसरे फॉर्म ऑफ फूड में स्टोर होता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखें ग्लूकोज और स्टार्च क्या होती है। ग्लूकोज और स्टार्च जो कार्बोहाइड्रेट होती है, ठीक है। इतना तो ये था photosynthesis के प्रोसेस, लेकिन ये सब होता है कहाँ? ये सब होता है प्लांट के लीव्स में। जैसा कि हम लोग में ह्यूमन बीइंग के यहाँ एक किचन होता है पार्टिकुलर, मतलब प्लेस होना चाहिए खाना बनाने के लिए किचन होता है, इसलिए प्लांट के पास भी एक किचन होता है, वो होती है लीव्स, ठीक है। लीव्स जो है वो किचन ऑफ the plant है, मतलब कि ये सारा काम जो है लीव्स में हो रहा, प्लांट के लीव्स में हो रहा। इस इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले लो।
और नोट डाउन भी करना चाहते हो तो कर लो, ठीक है। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अब अगले क्लास में न्यू टॉपिक के साथ। तब के लिए thank you.